हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप pm kisan Samman Nidhi योजना में कौन सा mobile number दिए थे उसको कैसे आप चेक कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने pm kisan Samman Nidhi योजना का पहले ऑफलाइन या ऑनलाइन आवेदन किसी भी तरीके से किए थे तो अब आपको याद नहीं है कि pm kisan Samman Nidhi योजना में कौन सा mobile number मैंने दिया था, कौन सा mobile number उसमें link है, उसको अगर आप चेक करना चाहते हैं तो किस तरह से चेक करेंगे, इस video में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, pm kisan Samman Nidhi योजना में कौन सा mobile number आपने दिया था और कौन सा mobile number उसमें link है, इस video में चलिए मैं आपको बताता हूं। तो उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने MOBILE या LAPTOP का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर लेना होगा और ओपन करने के बाद फ्रेंड आपको pm kisan लिख करके सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद अगर इस तरह से आ जाता है P M Kisan dot G O V dot in, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। अगर आपका इस तरह से नहीं आता है तो video के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया हूं, सीधे आप क्लिक करके आप pm kisan Samman Nidhi योजना के पोर्टल पे आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर pm kisan Samman Nidhi योजना पोर्टल जल्दी लोग सर्च नहीं कर पा रहे हैं और वहां पर पहुंच नहीं पा रहे हैं। तो उसका लिंक मैं दे दिया हूं, उस पर क्लिक करके सीधे आप यहां पे आ जाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है, तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे नीचे आना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं बेनिफिशियरी स्टेटस, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लिया और यहाँ पे देख सकते हैं बेनिफिशियरी स्टेटस, और यहाँ पर आ रहा है आधार नंबर और अकाउंट नंबर। पहले यहाँ पर mobile number पर का भी ऑप्शन देता था, लेकिन फ्रेंड यहाँ पर अब mobile number का ऑप्शन हट चुका है। आप अकाउंट नंबर और आधार नंबर से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर डाल के गेट डाटा पर क्लिक कर दे रहा हूँ। गेट डाटा पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और उसके बाद यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस ऊपर लिख रहा है और यहाँ पे फार्मर एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ पे फार्मर नेम आ जाएगा, यहाँ पे फादर नेम यहाँ पे एन ए लिख रहा है और mobile number ऊपर ही यहाँ पे आ जाएगा कि आपका कौन सा mobile number उस समय आप दिए थे और कौन सा mobile number इसमें link है। तो देख सकते हैं यहाँ पे mobile number और यहाँ पे लिखा है हमारा छिहत्तर इकहत्तर, तो यही वाला यहाँ पे केवल चार अंक ही यहाँ पे शो करेगा, मतलब यहाँ पे चार अंक ही दिखाई देगा। तो इस तरह से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपका कौन सा mobile number इसमें link है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।